Hello everyone, this is Kapil Kadian, your science Guruji. इस वीडियो में हम बात करेंगे top most important question answer for your board exam. तो chapter light, reflection and refraction के वो सभी questions आज आपको कराएंगे जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी Important रहने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिए और जो भी फ्रेंड्स मेरे साथ फर्स्ट टाइम जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो हमारे पास first question, name the mirror that can give erect and enlarge image of an object. उस मिरर का नाम बताना जो हमें इरेक्ट और इनलार्ज इमेज फॉर्म करता है। तो इसका आंसर क्या राइट डाउन करोगे आप कि concave mirror can give erect and enlarge image of an object. तो कॉनकेव मिरर हमारे पास बच्चों स्पेशल केस है, केस नंबर 6 वाला। तो इसके अंदर क्या लिखोगे आप, कॉनकेव मिरर जो हमें क्या देता है यहाँ पर इरेक्ट और इनलार्ज इमेज फॉर्म करेगा। सेकेंड क्वेश्चन हमारे पास कि why do we prefer convex mirror as a rear view mirror in a vehicle. तो इसका आंसर क्या राइट डाउन करोगे आप, अब इसका आंसर लिखोगे आप कि the field of a view of a convex mirror is wider than that of a concave mirror. Convex mirror always क्या प्रोड्यूस करता है, erect image of an object, सीधी इमेज देता है ऑब्जेक्ट की। So we prefer convex mirror as a rear view mirror for a vehicle. तो इसलिए हम किसको यूज करते हैं, कन्वेक्स मिरर को प्रेफर करते हैं पिछले वाला व्यू देखने के लिए व्हीकल के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, ये क्वेश्चन भी 1 मार्क्स काफ़ी Important रहेगा। Define 1 dioptre of power of lens. Power of lens की एसआई यूनिट हमारे पास डायोप्टर होती है, तो यहाँ पर पूछ लिया गया 1 मार्क्स के अंदर डायोप्टर क्या होता है कि 1 dioptre is the SI unit of a power of lens. Power of lens की एसआई यूनिट होती है 1 डायोप्टर। अब इसकी डेफिनेशन क्या लिखोगे कि whose focal length is a 1 metre, जो उसकी फोकल लेंथ होगी वो 1 मीटर होगी, उसको हम क्या बोलेंगे, this is a 1 dioptre of power of lens. Next question हमारे पास बच्चों, ये क्वेश्चन काफ़ी Important क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम्स में 2 मार्क्स में पूछ लिया गया है कि क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, the refractive index of a diamond is 2.42, कि what is the meaning of this statement, इस स्टेटमेंट का क्या मीनिंग रहेगा हमारे पास। तो सबसे पहले आंसर देखिए इसका कि when we say that the refractive index of a diamond, जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है हमारे पास डायमंड का वो कितना है 2.42, कि we means that the speed of a light in a diamond, जो स्पीड ऑफ light है डायमंड की इज वो क्या रहेगी 1 by two point four two times the speed of light in a vacuum के अंदर या फिर एयर के अंदर, मतलब वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाती है। तो हमारे पास speed of light in a diamond किसे डिनोट करते हैं यहाँ पर, v is equal to C upon N. N हमारे पास रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, सी हमारे पास क्या रहेगी यहाँ पर speed of light in a air या वैक्यूम। तो ये हमारे पास इसकी निकालनी है, तो कितनी निकलेगी बेसिकली बच्चों, 3 मल्टीप्लाई बाय 10 की पावर 8 डिवाइड बाय 2.42, तो किसके इक्वल आ गई 1.24 इंटू 10 की पावर 8 मीटर पर सेकेंड के इक्वल आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, ये क्वेश्चन भी काफ़ी Important है कि You are given kerosene, turpentine and water, in which of these does not travel the fastest. जो light है बेसिकली वो किसके अंदर ट्रैवल फास्ट करेगी, इसके अंदर देखिए। अब आपको बताना है कि किसके अंदर सबसे ज़्यादा light ट्रैवल फास्ट करेगी। इसके अंदर हमारे पास सबसे पहले क्या है, refractive index of a kerosene. Refractive index of a kerosene कितना होता है, 1.44। उसके बाद हमारे पास refractive index of a turpentine वो कितना होता है, 1.47, और refractive index of a water ये कितना रहेगा, 1.33। अब आपने बताना है कि बच्चों किसके अंदर से light ट्रेवल करेगी और वो भी फास्ट वे के अंदर। तो आप क्या लिखोगे यहाँ पर कि light travel the fastest in a medium having a minimum optical density, जिसकी क्या होगी, मिनिमम ऑप्टिकल डेंसिटी होगी या फिर लोवेस्ट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा। अब लोवेस्ट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यदि हम तीनों की कंपैरिजन करके देखें तो वाटर, वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे कम है 1.33, तो he is the lowest speed of a light is, इस केस में क्या है हमारे पास, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम है तो स्पीड ऑफ light क्या रहेगी यहाँ पर, मैक्सिमम रहेगी वाटर के अंदर। तो याद रखना it is a very important point, ये वाला सिंपल वे में याद करना है आपने। बस ये बताना है कि जो light है वो सबसे ज़्यादा ट्रेवल फास्ट किस मीडियम के अंदर से कर रही है, वाटर के अंदर से। जिसका रिफ्रैक्टिव कम होगा उसी के अंदर light क्या करेगी, ज़्यादा ट्रैवल करेगी, ज़्यादा फास्ट ट्रैवल करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों हमारे पास क्वेश्चन, ये भी Top Most Important Question है। Name the type of a mirror use in the following situation. A option दे दिया आपको यहाँ पर headlight of a car, B option दे दिया साइड या rear, rear view of a mirror in a vehicle, उसके बाद थर्ड वाला दे दिया सोलर फ्यूरेंस। अब इसके अंदर हमारे पास spot your answer of the reason, तो आपने आंसर देना है इस क्वेश्चन का क्या रहेगा। तो पहले के अंदर हमारे पास यदि बात करें हेडलाइट ऑफ कार के अंदर कौन सा मिरर यूज करते हैं, वो करते हैं हम कॉनकेव मिरर, कि concave mirror is a get powerful beam of light, ये हमें क्या देगा, पावरफुल बीम ऑफ light देगा, इसलिए कॉनकेव मिरर का यूज करते हैं कहाँ पर, हेडलाइट ऑफ ए कार के अंदर। सेकंड हमारे पास यदि बात करें साइड और rear view mirror of a vehicle, तो उसमें कौन सा मिरर यूज करते हैं, convex mirror, to get a larger field of a view and erect, ताकि क्या मिल सके हमें, लार्जर फील्ड मिल सके, इरेक्ट पोजीशन मिल सके ऑब्जेक्ट की। उसके बाद यदि थर्ड की बात करें सोलर फर्नेस के अंदर किसका यूज करते हैं, तो हम उसके अंदर यूज करेंगे बच्चों कॉनकेव मिरर का, कि concave mirror as it can be converge a light rays, ये कन्वर्ज करता है, एक पॉइंट पे इकट्ठी करता है light को of a sun in the small area, ठीक है ना बच्चों। इसके लिए याद रखना है तीनों पॉइंट काफ़ी Important है ये। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन नंबर 7, ये भी Top Most Important Question है कि the magnification produce by a plane mirror is plus one, कि what does it mean, तो इसका मीनिंग क्या है हमारे पास, तो किसकी बात हो रही है, प्लेन मिरर की। तो ये वाला क्वेश्चन भी आपने अच्छी तरह कर लेना है। इसकी जो मैग्निफिकेशन ऑलवेज कितनी होती है, प्लस वन, तो इसका मीनिंग क्या लिखोगे आप कि if magnification is a 1, या plus one, the image size, जो हमारे पास इमेज साइज रहेगा is the same as the size of a object. जो साइज इमेज का रहेगा वही साइज किसका रहेगा, ऑब्जेक्ट का। Since the magnification is positive, यदि मैग्निफिकेशन हमारे पास पॉजिटिव होती है तो इमेज क्या बनेगी, इरेक्ट एंड वर्चुअल बनेगी। तो ये आपने अच्छी तरह से लर्न कर लेना है बच्चों। हमारे पास प्लेन मिरर के अंदर प्लस वन होती है मैग्निफिकेशन, प्लस वन का मतलब same size of a object, same size of a image, और इस केस में जो इमेज बनेगी हमारे पास वर्चुअल एंड क्या बनेगी, इरेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन नंबर एट, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि what is the radius of curvature of a plane mirror. Radius of curvature of क्या रहेगा प्लेन मिरर के अंदर, तो वो हमेशा रहेगा बच्चों इनफाइनाइट। तो क्या लिखोगे आप कि radius of curvature of a plane mirror is a infinity. Next question हमारे पास क्वेश्चन नंबर नाइन कि both of a spherical mirror and a thin spherical lens has a focal length of minus fifteen centimetre, what type of a mirror and lens are these. तो कौन से टाइप का मिरर और लेंस होगा, तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी मतलब कॉम्प्लिकेटेड वे में है। अब इसका आंसर क्या लिखोगे आप, here the focal length minus fifteen centimetre, यदि हमारे पास फोकल लेंथ कितनी है minus fifteen centimetre means negative. According to the new Cartesian sign convention कि the focal length of a concave mirror and concave lens always क्या होती है, नेगेटिव। ये मतलब हमेशा क्या रहेगी, नेगेटिव रहेगी। कि so both of a spherical mirror and spherical lens can be a concave in nature. तो ये किस नेचर के होंगे, कॉनकेव नेचर के होंगे। तो ये आपने अच्छी तरह से कर लेना है बच्चों। यदि हमारे पास फोकल लेंथ नेगेटिव होती है तो नेगेटिव किस केस में होगी, कॉनकेव मिरर और कॉनकेव लेंस के अंदर, ठीक है ना। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास ये वन मार्क्स क्वेश्चन है कि where is the image formed when object at the large distance from a concave mirror. तो देखिए इस केस में क्वेश्चन को समझिए सबसे पहले कि image form when a object at a large distance from the concave mirror. तो इसका आंसर क्या राइट डाउन करोगे आप कि the image formed is at the focus of the mirror. जो इमेज फॉर्म्ड होगी वो कहाँ पर होगी, फोकस ऑफ द मिरर के ऊपर। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इलेवन क्वेश्चन कि the magnification produce by a spherical mirror is minus three. कि list a four information you obtain from the statement about the mirror and image. तो कौन कौन सी स्टेटमेंट आपको मिलेंगी इसके अंदर, देखिए सबसे पहले फर्स्ट हमारे पास कॉनकेव मिरर, सेकंड हमारे पास रियल इमेज, थर्ड हमारे पास इन्वर्टेड, और उसके बाद यदि फोर्थ पॉइंट की बात करें तो three times magnified image is form, तीन टाइम्स क्या होगी, मैग्नीफाइड होगी, मतलब इनलार्ज होगी। तो ये आपने फोर पॉइंट्स राइट डाउन करने हैं, ये भी कई बार प्रीवियस ईयर एग्जाम के अंदर पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कि list four characteristics of a image form by a plane mirror. तो प्लेन मिरर की आपने कोई भी चार करैक्टरिस्टिक्स बतानी है जहां पर इमेज फॉर्म होती है प्लेन मिरर के अंदर। तो पहली क्या लिखोगे कि the image is always virtual and erect. जो इमेज होगी वो ऑलवेज क्या रहेगी, वर्चुअल और इरेक्ट रहेगी, ठीक है ना। Second point, the size of a image is equal to the size of a object. जो साइज इमेज का है वो किसके इक्वल रहेगा, साइज ऑफ ए ऑब्जेक्ट के।
थर्ड हमारे पास है image is formed at the same distance behind the mirror as the object is the front of the mirror. तो ये याद रखना आपने, काफ़ी Important पॉइंट है। उसके बाद जो फोर्थ पॉइंट है, the image is a laterally inverted. Laterally inverted का मतलब क्या होगा कि ऑब्जेक्ट प्लेस होगा राइट साइड में तो इमेज बनेगी हमारे पास लेफ्ट साइड के अंदर, उसको हम क्या बोलते हैं, laterally inverted and vice versa भी कह देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है बच्चों, लेंस फॉर्मूला क्या होता है। ये भी कई बार बोर्ड एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो काफ़ी बच्चे इसकी जो स्टेटमेंट है, जो इसकी डेफिनेशन है, उसको भूल जाते हैं। तो सबसे पहले देखिए लेंस फॉर्मूला की डेफिनेशन हमारे पास कि this formula give the relationship between, किसके बीच में रिलेशनशिप है, object distance U, image distance V and focal length F के बीच में। तो one by F is equal to one by V minus one by U. अब याद रखना लेंस फॉर्मूले के अंदर माइनस का साइन होगा, यदि हम मिरर की बात करें तो वहाँ पर हमारे पास प्लस का साइन होगा। अब एफ हमारे पास यहाँ पर क्या है, this is a focal length, V हमारे पास इमेज डिस्टेंस, यू हमारे पास क्या रहेगा, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। और इसी के बेस पे काफ़ी Important न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं, तो न्यूमेरिकल्स भी मैं आप सभी को कराऊंगा। उसके बाद बच्चों हमारे पास मैग्निफिकेशन बाय लेंसेज, ये वाला टॉपिक भी काफ़ी Important रहेगा आपके एग्जाम के लिए कि the ratio of a height of the image H I and the height of a object is called is a magnification. उसको आप क्या कहोगे, मैग्निफिकेशन। तो मैग्निफिकेशन को डिनोट करते हैं स्मॉल एम से। तो क्या लिखोगे definition, it is the ratio of a height of a image to the height of a object. अब हाइट ऑफ इमेज को किससे डिनोट करते हैं, एच आई, और एच नोट को किससे डिनोट करते हैं, हाइट ऑफ ए ऑब्जेक्ट से। तो मैग्निफिकेशन इज इक्वल टू किसके इक्वल आ गई, H I divide by H naught के। इसी में हमारे पास बच्चों मैग्निफिकेशन इज इक्वल टू किसके इक्वल होती है, image distance divide by the object distance. अब इसको दोनों को हम इक्वल करके लिख सकते हैं, M is equal to H I divide by H naught is equal to V divide by U. V हमारे पास इमेज डिस्टेंस, यू क्या है हमारे पास ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। अब ये पॉइंट आपने नोट करना है, काफ़ी Important रहेगा आपके न्यूमेरिकल पोर्शन के लिए, वैसे ही आपके एमसीक्यू क्वेश्चन के लिए, कि the magnification is always positive in case of a concave lens. यदि कॉनकेव लेंस है तो मैग्निफिकेशन क्या होगी, हमेशा पॉजिटिव रहेगी। कि image form is a virtual and erect, जो इमेज रहेगी बेसिकली बच्चों वो क्या रहेगी, वर्चुअल एंड इरेक्ट रहेगी। सेकेंड पॉइंट हमारे पास मैग्निफिकेशन इज ए नेगेटिव, कि when image is formed real and inverted, जो मैग्निफिकेशन है वो नेगेटिव रहेगी जब इमेज क्या बनेगी, रियल एंड इन्वर्टेड बनेगी। काफ़ी Important टॉपिक है ये। अब इस केस में आपको पता लग गया कॉनकेव के अंदर मैग्निफिकेशन पॉजिटिव, कन्वेक्स में हमारे पास मैग्निफिकेशन क्या रहेगी, नेगेटिव रहेगी। ये आपने नोट करना है अपनी डायरी के अंदर। नेक्स्ट हमारे पास है बच्चों, what do mean by power of lens क्या होता है, पावर ऑफ लेंस और उसकी एसआई यूनिट क्या होगी। अब इसके अंदर कुछ Important पॉइंट्स है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले डेफिनेशन देखिए पावर ऑफ लेंस की, कि the ability of a lens to converge और diverge light rays is called is a power of lens. कि उस, उस लेंस की एबिलिटी जो कन्वर्ज करे या फिर डाइवर्ज करे light रेज को, उसको आप क्या बोलते हो, पावर ऑफ लेंस। अब या फिर दूसरी डेफिनेशन लिख सकते हो, it is defined as the reciprocal of a focal length. इसको आप रेसिप्रोकल कह सकते हैं किसके, फोकल लेंथ के। तो हमारे पास जो फॉर्मूला बनता है बच्चों काफ़ी Important है, जिसके बेस पर न्यूमेरिकल्स भी पूछ लिए जाते हैं। P is equal to one by F in a metre, P is equal to hundred divide by F in a centimetre. Centimetre हुआ तो आप ये फॉर्मूला यूज करोगे, P is equal to hundred divide by F. यदि हमारे पास मीटर में वैल्यू दे रखी है तो P is equal to one by F ये वाला यूज करोगे। नेक्स्ट हमारे पास इसी के अंदर है बच्चों काफ़ी इंपॉर्टेंट कि what is the SI unit of a power of lens, वो क्या होती है, डायोप्टर, डी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो one dioptre is equal to one metre inverse, क्योंकि वन बाय मीटर होता है फोकल लेंथ, ये हमारे पास मीटर में लेते हैं तो क्या बनेगा, वन बाय मीटर इनवर्स। अब यहीं से हमारे पास एक डेफिनेशन बनती है बच्चों, वन डायोप्टर क्या होता है कि one dioptre is the power of a lens whose focal length is a one metre, जिसकी फोकल लेंथ क्या होगी, वन मीटर होगी। अब इसमें जो आपने पॉइंट नोट करना है जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा कि हमारे पास सबसे पहले देखिए कॉन्केव लेंस है और फोकल लेंथ की बात करें या फिर पावर ऑफ लेंस की बात करें उसमें हमेशा क्या रहेगी, ऑलवेज नेगेटिव। सेकंड हमारे पास कन्वेक्स लेंस है तो कन्वेक्स लेंस में power and focal length always क्या रहेगी हमारे पास, पॉजिटिव रहेगी। आपने इसको अच्छी तरह से लर्न कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है कि power of a combination of lens क्या होता है, power of combination of lens. अब इस केस में देखिए बच्चों इसकी डेफिनेशन क्या लिखोगे आप कि when two or more thin lenses are combined in combination the equivalent focal length F and power of a combination can be. तो क्या लिखोगे आप इस केस के अंदर, सिर्फ ये बताना है आपने कि जब दो या दो से ज़्यादा लेंसेज को आपस में हम कंबाइंड करते हैं तो उनकी इक्विवेलेंट फोकल लेंथ और power of a focal length क्या होगी। देखिए one by F is equal to one by F one plus one by F two, ये हमारे पास फोकल लेंथ है। और जो उस केस में पावर बनेगी P is equal to P one plus P two plus and so on तक चला जाएगा। अब इस केस के अंदर जो मैग्निफिकेशन बनेगी हमारे पास, मैग्निफिकेशन क्या बनेगी कि magnification of a lens in a combination M is given by M is equal to M one multiply by M two multiply by and M N तक। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है what do mean by the law of a refraction, जिसको हम स्नेल्स लॉ कहते हैं। ये टॉपिक भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। तो स्नेल्स लॉ हमारे पास दो लॉज हैं, तो दोनों लॉज मैं अभी आपको कराता हूं। तो इसके अंदर देखिए फर्स्ट पॉइंट हमारे पास लॉज का क्या रहेगा कि the incident ray, refracted ray and the normal कि the interfaces are the two transparent media at the point of a incidence are lies in the same plane. ये किस पे रहेंगी, बेसिकली सेम प्लेन पे। हमारे पास इंसिडेंट रे की बात की मैंने बच्चों, रिफ्रैक्टेड रेज की बात की और नॉर्मल रेज की बात की कि the interfaces of the two transparent media at a point of a incident are lies in the same plane, एक ही प्लेन के अंदर लाइज करेंगी। उसको आपने पहला लॉ दे देना है लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन का। सेकंड हमारे पास इसी के अंदर है कि the ratio of a sine of the angle of a incidence to the sine of the angle of a refraction for a light of a given colour is constant of a given pair of media. तो देखो बच्चों इसमें क्या बताया गया कि जो रेशियो है, किसकी रेशियो है, sine angle of a incidence to the sine angle of a refraction is always क्या रहेगी, कांस्टेंट। कांस्टेंट का मतलब हमारे पास रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जिसको हम म्यू से डिनोट करते हैं, एन से डिनोट करते हैं। अब इसके अंदर जो ट्रू एंगल होता है हमारे पास 90 degree angle is greater than of a incident is greater than of a zero.
अब इसी के अंदर आपने एक चीज़ याद रखनी है कि this constant is known as a refractive index. इसको आप क्या बोलोगे, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बोलोगे। अब इसी में हमारे पास नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, what do mean by refractive index क्या होता है, जिसके बेस पे एग्जाम्स में न्यूमेरिकल भी पूछे जाते हैं। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स देखिए हमारे पास सबसे पहले डेफिनेशन कि the value of a refractive index for a given pair of a media depend upon, किसके ऊपर डिपेंड करेगी ये, speed of light in the two media के ऊपर, एज इज गिवन बिलो। जो हमारे पास वैल्यू किसकी है बच्चों, refractive index for a given pair of media, वो डिपेंड करती है किसके ऊपर डिपेंड करेगी, speed of light in a two media के ऊपर। अब हमारे पास सबसे पहले समझिए बच्चों ये क्या है, this is a glass prism. अब ये ग्लास स्लैब ले लेते हैं, प्रिज्म की तो बात नहीं करेंगे, स्लैब है ये। अब यहाँ पर हमारे पास एयर मीडियम है, मीडियम नंबर वन बोल देते हैं, सेकंड वाले को मीडियम नंबर टू बोल देते हैं। दो हमारे पास जो ए वाली आपको दिखाई दे रही है, this is a incident ray of light. जैसे ही इसके अंदर एंटर करेगी तो अपने पाथ से बेंट हो जाएगी। बेंट होने का मतलब हमारे पास क्या है, क्योंकि यहाँ पर स्पीड ऑफ light क्या हो जाती है, चेंज। अब इस केस में जो डॉटेड लाइंस आप देख रहे हो, this is a normal rays. तो angle between normal rays and incident ray, this is a angle of a incidence. जो एंगल हमारे पास बना किसके बीच में, यहाँ पर रिफ्रैक्टेड और नॉर्मल के बीच में, this is angle of a refraction. अब इस केस में समझिए बच्चे, consider a ray of light travelling from a medium one, medium one से मीडियम टू के अंदर एंटर कर गई कि let V one is the speed of a light in a medium one. जो स्पीड ऑफ light है मीडियम वन की वो क्या रहेगी, वन, ठीक है ना। उसके बाद हमारे पास and V two the speed of a light is a medium two. जो स्पीड ऑफ light है हमारे पास वी टू वो किसकी है, मीडियम टू की। इसकी तो वी वन हो गई, ये हमारे पास क्या बन गई, वी टू। तो the refractive index of a medium two with respect to the medium one, जो हमारे पास रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रहेगा किसका, मीडियम टू का with respect to medium one के, is given by the ratio of a speed of light in the medium one and the speed of light in a medium two. अब इसमें देखो बच्चों हमारे पास क्या बनेगा, क्या बताया गया कि ratio of a speed of a light in a medium one and the speed of a light in a medium two, it is represented by symbol हमारे पास क्या रहेगा, टू वन। अब देखो बच्चों यहाँ पर आपने देखना है सबसे पहले किसकी बात कर रहे हैं, जो रेशियो बनी हमारे पास speed of light in a medium one, medium one तो ऊपर आएगा और मीडियम टू आएगा नीचे, तो हमारे पास किससे डिनोट कर दोगे, एन टू वन से, ये हमारे पास रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रहेगा। This can be express in the equation. अब इक्वेशन दिखा देता हूँ मैं आपको। तो हमारे पास बनेगा बच्चों N two one is equal to speed of a light in a medium one divide by speed of light in a medium two. तो वी वन डिवाइड बाय क्या कर दोगे, वी टू के इक्वल कर दोगे। उसके बाद हमारे पास इसी के अंदर कि the refractive index of a medium with respect to medium two can be represented, किससे रिप्रेजेंटेड करेंगे, वन टू से। तो इस गिवन बाय हमारे पास एन ये क्या है एन वन टू, तो स्पीड ऑफ light यहाँ पर जो पीछे है ये बच्चे ऊपर की तरफ आएगा, तो speed of light in a medium two divide by the speed of light in a medium one, तो वी टू डिवाइड बाय क्या कर दोगे, वी वन कर दोगे। अब आपने यहाँ से निकालना है एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ये काफ़ी Important क्वेश्चन है ये भी। What do mean by absolute refractive index क्या होता है कि if a medium one is vacuum, ये हमारे पास मीडियम वन क्या ले लिया, वैक्यूम या air, then the refractive index of a medium two is considered with respect to vacuum. कि this is called a absolute refractive index of a medium. It can be simply represented as, किससे रिप्रेजेंट करेंगे उसको आप, एन टू से रिप्रेजेंट करेंगे। ऐसे ही हमारे पास if c is the speed of light in air, v is the speed of light in a medium, कि then the refractive index of a medium N M is given by, तो हमारे पास रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या बनेगा इसके अंदर देखिए, N M is equal to speed of light in air divide by the speed of light in a medium, तो सी डिवाइड बाय क्या कर दोगे बच्चे, वी कर दोगे आप। अब इस केस में N M is equal to C divide by V, तो जो absolute refractive index of a medium is simply is called, उसको क्या बोल सकते हैं आप, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कह सकते हो। तो ये आपने लर्न कर लेना अच्छी तरह से, काफ़ी Important रहेगा आपके एग्जाम के लिए। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास जो टॉपिक है और Important क्वेश्चन है sign convention for a reflection by spherical mirror. तो स्फेरिकल मिरर के लिए साइन कन्वेंशन जो काफ़ी Important टॉपिक रहने वाला है आपके बार एग्जाम के लिए। तो सबसे पहले देखो बच्चों, हमने यहाँ पर एक स्फेरिकल मिरर ले लिया। अब इस केस में ये हमारे पास क्या है, this is a principal axis जो इसके कहाँ से गुजर रही है, सेंटर से। इसकी ये पॉइंट हमारे पास पोल रहेगा, आपको पता ही होगा। अब इस केस में सबसे पहले देखिए हमारे पास एक्स एक्सिस है, ये वाली हमारे पास वाई एक्सिस है ऊपर और नीचे की तरफ। अब ये जो हमारे पास है हाइट अपवर्ड पॉजिटिव, किसी भी ऑब्जेक्ट की हाइट जो ऊपर की तरफ है वो पॉजिटिव रहेगी, और distance of a incident light ऐसे की तरफ डिस्टेंस रहेगा। अब distance towards in the right side में तो पॉजिटिव रहेगा, लेफ्ट साइड में क्या रहेगा हमारे पास नेगेटिव। और जो हाइट डाउनवर्ड है, यदि हाइट नीचे की तरफ है तो इट मीन्स ये भी क्या रहेगी, नेगेटिव रहेगी। अब इसके जो साइन कन्वेंशन के लॉज हैं वो आप देखिए, ये सारे Important रहेंगे आपके लिए कि the object is always place on the left of the mirror. Object हमेशा कहाँ पर रखना है आपने, ऑब्जेक्ट के लेफ्ट साइड में रखना है। यू हमेशा क्या होता है, ऑलवेज नेगेटिव होता है। सेकेंड पॉइंट हमारे पास all distance parallel to the principal axis, जो भी डिस्टेंस होगा हमारे पास किसी भी ऑब्जेक्ट का वो पैरेलल किसकी होगा, एक्स एक्सिस की। ये हमारे पास एक्स एक्सिस है। Are measured from the pole of the mirror, किसके द्वारा मेजर करोगे आप उसको, पोल पॉइंट के द्वारा मेजर करोगे। थर्ड पॉइंट हमारे पास कि distance to the left of the pole, यदि डिस्टेंस हमारे पास लेफ्ट साइड में है पोल के तो इट मीन्स एक्स एक्सिस की बात कर रहे हैं तो नेगेटिव रहेगा। यदि वो राइट साइड में होता है बच्चों वो हमारे पास क्या रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। ये आपने अच्छी तरह से लर्न कर लेना है। उसके बाद डिस्टेंस मेजर्ड परपेंडिकुलरली बिलो, The principal axis along a Y axis नीचे की तरफ है हमारे पास, तो it means is a negative रहेगा। यदि अपवर्ड ऊपर की तरफ है तो इस केस में क्या लिखोगे आप, पॉजिटिव। कि distance measure perpendicularly above the principal axis, तो इट मीन्स क्या रहेगा बच्चों, वो अलोंग पॉजिटिव वाई एक्सिस हमारे पास आर टेकन भी है पॉजिटिव, उसको आप क्या लोगे, पॉजिटिव। तो ये हमारे पास साइन कन्वेंशन है, काफ़ी Important टॉपिक है बच्चों ये, आपने बहुत अच्छे तरीके से इसको लर्न कर लेना है। उसके बाद हमारे पास कुछ Important नोट्स हैं जो मैं अभी बता रहा हूँ sign convention for reflection by a spherical mirror के लिए। तो हमारे पास जो पहला पॉइंट है, focal length of a convex mirror is taken positive, उसको आप हमेशा क्या लोगे, पॉजिटिव लोगे। और जो फोकल लेंथ रहेगी कॉन्केव की वो क्या रहेगी बेसिकली बच्चों, नेगेटिव रहेगी। अब हमारे पास मिरर फॉर्मूला क्या होता है, नेक्स्ट डेफिनेशन, ये भी काफ़ी Important है जिसके बेस पे न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं। सबसे पहले मिरर फॉर्मूला की डेफिनेशन देखिए। The mirror formula gives the relationship between object distance U, image distance V, focal length हमारे पास F of a spherical mirror. तो mirror formula one by F is equal to one by V plus one by क्या रहेगा यू, प्लस का साइन आएगा, वी हमारे पास इमेज डिस्टेंस, यू क्या रहेगा ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, एफ हमारे पास क्या रहेगी फोकल लेंथ। अब इसके अंदर हमारे पास in a spherical mirror the distance of a object from its pole is called is a object distance, ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस की डेफिनेशन रहेगी। उसके बाद यदि बात करें distance of the image from the pole of the mirror is called is a image distance, उसको आप क्या बोलोगे, इमेज डिस्टेंस। नेक्स्ट हमारे पास distance of the principal focus from the pole is called is a focal length, उसको आप क्या बोलोगे, फोकल लेंथ। नेक्स्ट हमारे पास है magnification by a spherical mirror. Magnification क्या होगी जिसके ऊपर काफ़ी Important Questions एग्जाम्स में पूछे जाते हैं कि it is the ratio of the height of a image to the height of object can be represented by M. किससे रिप्रेजेंट करोगे, एम से। तो M is equal to height of image H I divide by height of object H naught. या फिर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, मैग्निफिकेशन इज ऑलवेज या also related to the object distance U and image distance V. M is equal to image distance divide by क्या करोगे, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। तो हमेशा याद रखना माइनस में होगा, minus V divide by U. तो हम इस फार्मूले के अकॉर्डिंग ऐसे लिख सकते हैं बच्चों, m is equal to height of image to the height of object is equal to minus V divide by U. Paper में हमेशा क्या निकालना आता है, एच आई निकालना आता है, हाइट ऑफ इमेज। तो कैसे करोगे, H I is equal to minus V divide by U multiply by H naught से कर दोगे। नेक्स्ट हमारे पास कुछ Important टर्म्स में जो आपको करा रहा हूँ, इसके ऊपर काफ़ी questions एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले देखिए, if M is a negative, image क्या रहेगी हमारे पास, रियल रहेगी। एम यदि पॉजिटिव है तो वर्चुअल रहेगी। If H is equal to H naught है तो magnification is equal to one, तो इमेज इज इक्वल टू क्या रहेगी हमारे पास, सेम रहेगी ऑब्जेक्ट के। यदि पॉइंट हमारे पास क्या है बच्चों यहाँ पर कि height of image is greater than of a height of object, तो then magnification is greater than one, it means image क्या बनेगी, इनलार्ज।
उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास यदि बात करें height of image is less than height of object, तो मैग्निफिकेशन हमारे पास ग्रेटर देन वन, तो इमेज इज क्या बनेगी, डिमिनिश्ड बनेगी। ये आपने अच्छी तरीके से लर्न कर लेना है। नेक्स्ट हमारे पास magnification of a plane mirror always क्या रहेगी, प्लस वन। तो प्लस का साइन वर्चुअल इमेज शो करेगा। वन मीन्स क्या होगा हमारे पास, indicate the image is equal to the object size, उसके इक्वल रहेगी। अब इस केस में हमारे पास एक इंपॉर्टेंट टर्म्स और है कि यदि मैग्निफिकेशन पॉजिटिव होती है तो लेस देन वन होगी तो कॉन्वेक्स मिरर रहेगा, मैग्निफिकेशन पॉजिटिव है तो मोर देन वन होती है तो हमारे पास कॉन्केव मिरर रहेगा। यदि मैग्निफिकेशन नेगेटिव होती है तो it is a concave mirror रहेगा। नेक्स्ट हमारे पास बच्चों ये भी पॉइंट आपने लर्न कर लेना, आपके न्यूमेरिकल के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा कि the object distance U always negative, image distance V positive in the image behind the, कहाँ पर बनेगी, behind a concave mirror. Negative है इमेज, इट मीन्स क्या बनेगी, फ्रंट ऑफ ए मिरर। अब उस केस के अंदर वे जो हमारे पास इमेज डिस्टेंस वी है इज ए पॉजिटिव और किसके अंदर रहेगी, कन्वेक्स मिरर के अंदर। यदि हम बात करें फोकल लेंथ की, focal length of a concave mirror is always क्या है, नेगेटिव। और इस केस में कॉन्वेक्स में क्या रहेगी, positive. Height of image object की क्या रहेगी हमारे पास, height of object is always क्या रहेगा बच्चों, पॉजिटिव रहेगा। और उसके बाद यदि बात करें image is erect and height is taken is a positive, यदि इमेज क्या है हमारे पास इरेक्ट सीधी है तो हाइट इज टेकन भी क्या लोगे, पॉजिटिव लोगे। If the image is inverted तो हाइट हमारे पास क्या रहेगी, नेगेटिव रहेगी। तो ये आपने अच्छी तरीके से लर्न कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, what do you mean by refraction of light क्या होती है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये रिफ्रैक्शन ऑफ light वाला भी, कि refraction of a light is the phenomena of change in the path of a light from one medium to the another medium. एक मीडियम से जब दूसरे मीडियम के अंदर एंटर करते हैं तो अपने पाथ से चेंज हो जाना, उसको हम क्या बोलेंगे, रिफ्रैक्शन ऑफ light. अब इसके अंदर देखिए बच्चों हमारे पास ऊपर है रेयर मीडियम, नीचे है डेंसर मीडियम। अब जैसे ही इंसिडेंट रे ऑफ light आती है तो टूवर्ड्स क्या हो जाती है, नॉर्मल। तो क्या लिखोगे आप यहाँ पर कि when a light travel from rare medium to the denser medium it bends towards the normal, वो नॉर्मल के टूवर्ड्स हो जाती है। तो इट मीन्स जो हमारे पास angle of a incident is greater than of a angle of a refraction. Second point हमारे पास इसी के अंदर है कि द light ट्रैवल फ्रॉम, यदि light कहाँ से ट्रैवल करती है, डेंसर से रेयर के अंदर, तो ये अवे चली जाती है किससे, नॉर्मल से। तो क्या लिखोगे आप कि when a light travel from denser to the rare medium it bends away from the normal. तो इस मीन्स एंगल क्या रहेगा हमारे पास, I less than R, R greater होगा, तो आई हमारे पास एंगल ऑफ ए इंसिडेंस, आर हमारे पास एंगल ऑफ ए रिफ्रैक्शन। तो एग्जाम में ये भी पूछ लिया जाता है कि what is the cause of a refraction, क्या कारण रहेगा इसका, कि the cause of a refraction is the change in the speed of a light as it goes from one medium to the another medium. जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम के अंदर चलते हैं तो light क्या होगी, बेसिकली उसकी स्पीड चेंज हो जाएगी। The speed of a light is more in a rare medium, जो स्पीड ऑफ light है रेयर मीडियम के अंदर वो ग्रेटर होती है एंड लेस किसके अंदर रहेगी, डेंसर मीडियम के अंदर। ये आपने टॉपिक कर लेना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है बच्चों, uses of a convex mirror. Convex mirror के कहाँ कहाँ यूज करते हैं, ये भी काफ़ी बार एग्जाम्स में पूछ लिया गया क्वेश्चन वन मार्क्स के रूप में कि convex mirror are commonly use in a rear view mirror in a vehicle because they always give a erect image. ये हमेशा क्या देगा, इरेक्ट इमेज देगा, रियर व्यू मिरर के लिए इसका यूज करते हैं। सेकेंड पॉइंट हमारे पास है big convex mirror are use as a shop security mirror. Shop security mirror के लिए यूज किया जाता है कि the shop owner can be keep on the eyes on a customer to look for a thieves, इसके लिए इसका यूज करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है use of a concave mirror. अब इसका पहला पॉइंट हमारे पास कि concave mirror are commonly use in a torch. कहाँ यूज करते हैं, टॉर्च के अंदर, सर्च light के अंदर, हेडलाइट ऑफ ए व्हीकल के अंदर, to get a powerful parallel beam of light. Second point बच्चों कहाँ यूज करेंगे कॉनकेव मिरर का, use in a shaving mirror to see the large image of a faces. Large image देखने के लिए फेसेस का वहाँ यूज करते हैं। Third, dentist use of a concave mirror to see a large image of the teeth of the patient, और इसको डेंटिस्ट यूज करते हैं। फोर्थ पॉइंट, लार्ज हमारे पास concave mirror use in a converging sun rays at the point to produce a large amount of a concentrated heat of the solar furnace. Solar furnace के अंदर भी इसका यूज किया जाता है। तो ये हमारे पास है बच्चों काफ़ी Important टॉपिक ये जो अभी कराया मैंने। ये नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है representation of a image formed by a spherical mirror using a ray diagram. तो ये जो रे डायग्राम है बच्चों काफ़ी Important है, नंबर फोर्थ वाला। तो नंबर फोर्थ वाले के अंदर हमने क्या करना है, ये हमारे पास कौन सा है, this is a concave mirror, this is a convex mirror. Concave mirror क्या होता है, आउटसाइड पॉलिश्ड होता है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस इनवर्ड होगा। कन्वेक्स मिरर के अंदर हमारे पास इनसाइड से क्या होगा, पॉलिश, रिफ्लेक्टिंग क्या होगा, ये आउटसाइड होगा। अब इसके अंदर जो फोर्थ पॉइंट हमारे पास है कि ए रे इंसिडेंट ओब्लिकली, ओब्लिकली का मतलब होता है तिरछी, to the principal axis towards a point P, P के ऊपर जैसे ही तिरछी कोई इंसिडेंट रे ऑफ light टकराती है on case of a concave mirror and convex mirror, तो इट रिफ्लेक्टेड ओब्लिकली, वो तिरछी ही रहेगी। तो हमारे पास यहाँ पर लॉ ऑफ ए रिफ्लेक्शन क्या बनेगा, angle of incidence is equal to angle of a refraction. अब इस केस में बच्चों एंगल शो करने होते हैं आपने, जैसे ही पोल पे गिरा वहीं से क्या होगी, सेम एंगल से वो रिफ्लेक्ट हो गई। तो एंगल ऑफ ए आई, ये हमारे पास एंगल ऑफ आर रहेगा, इस केस में भी हमारे पास एंगल ऑफ आई और एंगल ऑफ आर रहेगा। नेक्स्ट हमारे पास है रिफ्लेक्शन ऑफ light, ये भी काफ़ी Important है, and law of a reflection. तो सबसे पहले रिफ्लेक्शन ऑफ light की बात करते हैं। The phenomena of a bouncing back of a light rays in this same medium striking on a smooth surface is called as a reflection of light. उसको आप क्या बोलोगे, रिफ्लेक्शन ऑफ light की जो सेम एंगल से रिफ्लेक्ट होके जो टकरा के वापस उसी एंगल से मुड़ जाती है। अब इस केस में लॉ ऑफ ए रिफ्लेक्शन देखिए बच्चों, हमारे पास सबसे पहले ये हमारे पास एक स्मूथ सरफेस है, इंसिडेंट रे ऑफ light आई, यहाँ से जैसे इस पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पे टकरा के वही से सेम एंगल से क्या हो गई, रिफ्लेक्ट। तो ये हमारे पास क्या है, परपेंडिकुलर जो लाइन है, this is a normal ray. तो एंगल बिटवीन किसके बीच में बना, नॉर्मल रे और इंसिडेंट रे के बीच में एंगल ऑफ ए इंसिडेंस। अब उसके बाद यदि बात करें एंगल बिटवीन नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में बना, this is a angle of a reflection. अब इस पॉइंट को हम क्या बोलेंगे, this is a point of a incidence. अब इसका जो फर्स्ट लॉ है हमारे पास, ये लॉ देखिए बच्चों क्या रहेगा कि there are a two law of a reflection. First हमारे पास है angle of तो angle of a incidence is always equal to the angle of a reflection. जो हमारे पास एंगल ऑफ ए इंसिडेंस है वो किसके इक्वल रहेगा, एंगल ऑफ ए रिफ्लेक्शन के। सेकेंड लॉज रहेगा इसके अंदर बच्चों, ये भी काफ़ी Important है कि the incident ray, reflected rays and normal rays at the point of a incident are lies in the same plane. एक ही प्लेन के अंदर वो लाइज करेगी, एक ही प्लेन के अंदर वो रहेगी। तो ये हमारे पास काफ़ी Important टॉपिक है बच्चों, इसको आपने अच्छी तरह से लर्न कर लेना है। उसके बाद हमारे पास है type of a image. Two type की इमेज होती है बच्चों, एक होती है रियल इमेज, दूसरी होती है हमारे पास वर्चुअल इमेज। इसके बीच में भी कई बार डिफरेंस एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है कि what are the difference between real image and virtual image. तो सबसे पहले हम जानेंगे कि रियल इमेज क्या होती है कि when a ray of light from an object actually meet at a point, एक पॉइंट पर मीट करेगी आफ्टर रिफ्लेक्शन, कि then the image form is called is a real image. उसको आप क्या बोलोगे, रियल इमेज। तो हमारे पास जो रियल इमेज होती है can be obtained on a screen, screen के ऊपर बनेगी। Second point, real image form in the front of a mirror, ये मिरर के फ्रंट पे रहेगी बच्चों। और थर्ड पॉइंट हमारे पास रियल इमेज इज ऑलवेज क्या रहेगी, इन्वर्टेड, उल्टी रहेगी ये। उसके बाद यदि बात करें हमारे पास बच्चों वर्चुअल इमेज का क्या डिफरेंस लिखोगे आप, क्या डेफिनेशन लिखोगे कि when a ray of light from an object do not meet at a point, ये किसी पॉइंट पर मीट नहीं होती, बट अपीयर टू मीट, हमें काल्पनिक है बेसिकली, ऐसा फील होता है कि मीट होगी at another point, then the image is formed is called is a virtual image. उसको आप क्या बोलोगे, वर्चुअल इमेज। तो हमारे पास पहला point, virtual image can not be obtain on a screen, ये स्क्रीन पे ऑब्टेन नहीं होती। Second point, virtual image form behind the mirror, ये कहाँ बनती है, मिरर के पीछे बनती है। And third point, virtual image is always क्या रहेगी बच्चों, इरेक्ट, सीधी रहेगी, अपराइट रहेगी। तो ये थे हमारे पास टॉप मोस्ट Important क्वेश्चन जो मैंने अभी आपके लिए कराए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर आपके लिए कुछ Important फैक्ट्स लेके आऊँगा। बेस्ट ऑफ लक। जय हिंद, जय भारत।